तो है एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का एक और न्यू गेमपले वीडियो में और आज हमें एक बार फिर से खेन ले जा रहे हैं रैंज सिमिलेटर तो का इस पिछले एपसोड में आपने देखा था कि हमने अपनी बीफ काउस और अपने बीफ बुल्स के लिए एक कोड़ा सा पेंट कर दिया फ्रंट का और इसकी जो लेफ्ट साइड की वॉल है मैंने इसको पेंट कर रहा है जो सामने के डोर से इनको पेंट कर रहा है और नीचे की जो फाउंडेशन है यह वाली मैंने इसको पेंट कर दिया लेकिन अभी राइट साड की वॉल और ऊपर क के बाद जो काउस है उनकी भी ब्रेडिंग होनी स्टार्ट हो चुकी है लेकिन अभी मुझे लग रहा है कि यहां पर बेबी काउ आने में थोड़ा सा टाइम है एक काम करता है इसको मैं तोड़ी देता हूं वैसे इसकी जरूरत है नहीं क्योंकि एक जो फीडर है खाने का मैं जिसके अंदर हम काउस वगरा रखते हैं मतलब सेपरेट सेपरेट यहां पर हम रूम बना देंगे और उसमें यहां पर रखने वाले हैं फिलाल एक नहीं यहां पर लगा जाता हूं चोलो आग लग गई ना वससे माने उसको आन तो कर जाता है ओ भाई यहां पर नीचे की जो फाउंडेशन है यहां पर मुझे वाइट कलर करना है ठीका और ऊपर की जो रूफ है वहां पर हम ग्रीन कलर करेंगे लेकिन एक चीज और आपको जाद हो कि पिछली बार जो अपना चिकन कूप है उसमें कितने सारी मुर्गियां थी और मुर्गियों से जादा यहां प कि मैंने रेस्टोरेंट में बेश दिया था लेकर यहां पर फिर से एक्स इतने सारे कटे हो चुके और मैंने थोड़ी बहुत थोड़ी नी काफी सारी मुर्गियां मैंने यहां पर मार दिया क्योंकि आपको पता है कि अगर ज्यादा मुर्गिया ज्यादा पिक्स यहां पर लेकिन उससे पहले यहां पहले हम उसको बेच के आता है लेकिन उससे पहले यहां पे यहां पर आठ सो से नौ सो जो अंडे हैं आठ सो से नो पूरे के बारा पीस तो यहां पर आ चुके काम करते हैं इसको चलके मैं बाहर रखता हूं ठीक है और उसके बाद एक करके यहां पर जितने भी अपने पूलर के बॉक्स है ठीक है एक मिनट यहां पर अच्छा पीछे वाले में चिकन पड़ा है लेकिन सबसे पहले यहां पर जितना भी वाला प और यहां पर इसको भी हजाता हूं ठीक है उसके बाद जो चिकनंप कूप के अंदे जितनी अपने चिकन से उसको सब को जा के हम रिचतारूने बेचेंग lucas है उसके बाद हम जो अपना बान उपसर और उसके बनाने वाले दो डबने हैं दो बर चुके बेस्ते हैं और उसके बाद वहां से आके जो अपने बाना उसका काम है हम वह स्टार्ट करेंगे वैसे देखो आज की सुबह काफी जाथा बढ़ी है क्योंकि देखो एक तो आज यहां पर धूप काफी ज्यादा निकलिया और उपर से जो रोड है यहां पर बिल्कुल क्लियर दिखाए दीर है ने तो स्नो पड़ी होती थे ने तो पता नहीं चलता था कि कहां पर पत्थर है और अभी यहां पर थोड़ा बहुत इसका सीन पर रहा लेकिन चलो कोई बात नहीं स्नो में तो भाई कुछ ज्यादा बुरा हाल हो जाता है एकदम से पत्थर बीच में आता तो इसको मतलब हमें यहां से ज्यादा पैसा मिलने वाला है एक लक सताइस जार से भी जादा अपने पास डॉलर कटे हो चुके भाई देखो पिछली बार अपने पास शैसे एक लाग डॉलर से भी कम हो गया तो लेकिन अब जितना भी समान था वह सारा का सारा बेच के अप पास इतना सारा पैसा दुबारा से कटा हो चुका अब पैसे के को कोई दिक्कत नियुक्त हम nouvelles पैसा तोड़ा सा कटम हो रहा है तो उसका त्रक्रों पैस अपने में swoim चुकि है और इसे भी अपने को काफी सरा पैसां मिल जाएगा तो यह काम करते हो पहले हैं इन सबी को यहां से मैं इन में से निकाल के इन सबी को कूलर के बॉक्स में डालते हैं ठ nhất है इनको अभी नहीं बेचेंगे अभी दुबारा पैसा मिलने वाल है क्योंकि इनकी quantity देख रहो कितनी जाद है अपने पास में और हाँ अपने पास थोड़े से चीज भी पड़े होंगे क्योंकि पिछली बार आपको याद होगा कि यहां पर मैंने थोड़ा बहुत चीज भी बनाया था जादा नहीं कम से कम चार पांच या फ जल्दी से जो अपना बान है उसका काम है हम यहां पर उसको स्टार्ट करते हैं और एक चीज हमें आज और करनी है अब दोको यहां पर जो क्रिस्मस ट्री है मैंने वो तो बना रहा है लेकिन वो जो ट्वाइस हम लेके आते हैं हाड़े स्टोर से मुझे नहीं पता था कि उ इतने भी क्रिस्मस ट्री है मैंने अपने जो गैराज के सामने लगा है उनको तोड़के मैं जो अपना घर है उसके सामने लगाने वाला हूं लेकिन उससे पहले यहां पर थोड़ा बहुत और यहां पर जो जलेवी है वो पड़ी है तो इन सभी को जो अपने कूलर के बॉक और सभस्क्राइब करें तो तो थोड़ा करें आको अधरो सबूर्स यहां फिरकश प्लाने करने बाइख तो अब्लाइब यहां टो गांगे air वे तुम्हारे लिए तुमहारे लिए यहां पर दिक हम तो अभी यह आईगा उससे पहले मुझे फटाफड यह पिसको लगाना पड़ेगा चलो अच्छा लग रहा दो खड़ी के बीच में और साइड सैड में बर आजगा तो ऐसी करकर करना मुझे जो डिजाइन है यहां पे पूरा का पूरा वैसी बनाना ठेक है अपना ये Door Frame ठीक है चलो यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पर आएगी अपने जल्दी से वो वाली कहां गई Window यही ठीक है यहाँ पर यह तो हो चुक है और अब मुझे यहाँ पर क्या करणा आठीक है बस मुझे यहाँ पर यहाँ जो तो सबसे पहले आएगा अपना डौर उसके बाद यहां पर आएगी जो अपने दो फ्रेम आएगी एक इधर एक इधर इधर इसके पीछे आएगा यहां पर एक बन गया बांस टॉल मैं थोड़ा सा बड़ा बना रहा हूं ताकि मैंना एक जो बुल है और एक जो बीफ का उसक सबसक्र करो इसके बाद आएगा इसकर बाद यहां पर अपना डौर कहाते इसको यहां पर लगाओ और उसके बाद यहां पे सबसे पहले यह जो गुबर इसको साफ करो उसके बाद यहां पे जो अपनी दो फ्रेम है विंडो फ्रेम एक इधर एक इधर और एक आएगा इस साइड में चलो फट आफट इसको करते हैं हम अब उनको तो बना के राड़ी करते लेगिन अब भी आपे बार यह उनको पूरी तरह से कंप्लीट करने की यानि कि उनमें प्लैंक्स लगाने की तो इसलिए यहां पर अपनी कार है और जो अपना बड़े वाले ट्रेलर है मैं उसको लेकि आ चुक्क हूं हाडवा स्टोर के पास में वसे तो को इस बारना हमें ज्यादा Plan सके जरूरत नहीं गए करो इस बार हमने खाली जुआ इनको लगा तो उसमें जद athletes 3-3 प्लाक लगती है लेकिन यहां पे पिछली बार जो बारना उसमें भौत यहां देखो उसमें काफी ज़्यादा प्लैंक्स लगेती लेकिन इसमें मैं सोच रहा हूँ कि 20 हाँ 20 से जो अपना काम है वह यहां पर आराम सो हो जाएगा तो ठीक है यहां पर 20 मैंने यह बाएक कर लिया है लेकिन अभी मुझे यहां पर एक चीज और बाएक करनी है वह है अपने यह भी बहुत सस्ते सस्ते है यहां पर 200 का एक हमें मिल रहा है तो ठीक है यह हो गया अपना तीसरा चारो यहां पर तीनों के तीनों जो यहां पर क्रिस्मस स्ट्रीट ट्वाइस है मैंने उनको बाएक कर लिया और अभी यहां पर रात भी होने वाली है तो अभी काम करते है यहां पर जो यह 20 हमने जो प्लैंक्स के यह बंडल से खरीद है इसको फटा-फट यहां पर अपने ट्रेलर में लोड करते हैं और जल्दी से यहां से निकलते सीधा अपने रैंच और फटा-फट यहां पर जो बांस्टॉल समने बनाए हैं उनमें प्लैंक्स लगा के उनको प बहार निकलना यहां इसको ना मैं इस से लाता हूं तो यह वाली जो काव है वो भी निकल जागी फटा-फटा-फटा-फटा अंदर आजा ने तो वह यहां से बाहर निकल जा चौलो यहां पर इसको मैंने अंदर बुला तो लिया लेकिन आभी दो को थोड़ा सा काम यह लेकिन अभी बाहर कल रास से इन्होंने कुछ निखाया तो मुझे फटा-फटावर यहां पर बनाना पढ़ेगा कहां यहां पना फीडर यह रहा ठीक है पानी का तो अभी पीछे वैसी वैसी पढ़ा है लेकिन मैंने खाना कहा यहां पर तोड़ जाता बाहर तो यहां पे पता ने इनके साथ यहां पर क्या हो जाता लेकिन चालो अच्छा मुझे सही टैम पर यहाद आ गया तो इसमें जा सोला प्लैंक्स लगती है तो फटरवड मैं सोला प्लैंक इसमें लगा जटता हूं वैसे मुझे और भी फीडर्स बनाने आगा जो फीडर्स और बॉटर बार बहुत ज्यादा पेटू है तो ठीक है यहां पर जो अपना फीडर है वह भर चुक है और जो अपने बाउन स्टॉल से लगबग यहां पर यह भी रैडी हो चुक है इधर की एक वाल बची है और उधर की थोड़ा बहुत काम बच है तो फटना फटना इसको भी यहां पर इनके डोर भी तो बनाने पड़ेंगे ताकि मैं उनको खोलेके और उनको बंद करके यहां पर जो काउस है उनको अंदर बाहर लेके जा सुकूं ने तो भाई अगर डोर नहीं बनाएंगे तो वो तो बाहर बाहर निकल जाएंगी यह एक तो भाई यह बार बार क्यों आ रह इसे आपर बनाने तो कहां गई अपने डॉर इसमाए होने चाहिए ठीक है यहां पर वुड़ मुझे एक लगाना इधर की साइड में ठीक है एक लगाना इधर और ऐसी करकर के मुझे इसा जितने भी या फ्रेम दिख रहे ना इन सबी में मुझे एक ही बाहर घूम रही है यहां पर इस ही को मुझे बाउंस टॉल है इसके अंदर डाला यह बूल है काव नी है लेगने एक मिनट यह अपना गल्त बन चुका है इसको मैं थोड़ा सा टेडा लगा दिया तो इसको ना मुझे यहां पर सीजा लगाना पढ़ेगा एक कम करता हूं अगर मैं अंदर से बा डेबी काव भी आ चुक है चलो भाई आकिर कर यहां पर एक बेबी काव है हमें बोच देखने को यहां पर मिल चूका कितना जटा प्यारा लग देखे दो काफी ज़चोता है काफी ज़्यादा प्यारा भी रहा लेकिन चलो को यह बात नहीं अभी फट्रफट इनके लिए जो उनके बांस टॉल्स है मैं इनको रेडि करता हूं लेकिन सही में भाई सब देखने में काफी ज़्यादा प्यारा लग रहा है शैसे वह अपनी मा के पास गया है लेकिन ठीक है यहां पर पहले जो अपने है यहां पर 40-40 प्लैंग यहां पर दॉनने और जो इसके लिए पांट में ने उसके यह बनाना है तो कि लिए फीडर या फिर एक वाटर् बाउल को बनाने में हमें 16 लगते हैं और आपको पता है कि आठ यहां पे हमने बांस रॉल बनाए है तो उसके अंदर हमने आठ फूड फीडर और आठ जो वाटर बाउल है यहां पे उनको रखना पड़ेगा तो इसका मतलब इस बार हमें जो प्लैंक्स है वह काफी जाता लगने वाले लेकिन कोई बात नी भाई दिक्कत किसलिए आ र स्वेट वाटर यहां पे इन सबी पसके अगया पर जले उनक को इन जा आठ झाए हुं उसने पहले इनको खाने का इंतिजाम आप यहां पर घूने तो क्या पता अगर बात में उनको लेक ऊटा है ऑर अग कर दो थे पता है कि खाना नहीं मिलेगा उनको तो क्या हो सकता है तो इसलिए मैं चाहता नहीं कि यहां पर हम बाद में भूल जाए तो इसलिए अभी यहां पर मैं फटाफट इसको यहां पर रेडी कर देता हूं लेकिन एक सिन यहां पर और है कि कुछ जो काउस है यहां पर दूसरे व तो यह काव ना यहीं पर सोती रहती और जो बाउल है मैं यहाँ पर रखनी पाता है क्योंकि इनके पानी का इंतिजाम भी तो मुझे करना है ना उसको बनाने के लिए मुझे मैटल भी लेकर आना पड़ेगा मैटल और जो जो कॉंकि यहां पर रात हो रही है तब यहां पर जितना भी काम है यह मैं फटा फट से कम्प्लीट कर देता तो कलना पूरी की पूरी रात जाके यहाँ पर जो अपने फीडर्स और जो अपने वाटर बाउस हैं उनका मैंने काम खतम कर दिया और अब भी देखो मैं काफी सारे जो यहाँ पर मैटल और थोड़ा बहुत कॉंक्रीड में लेके आ चुकों कि अब भी यहाँ पर हम ग्रेनर मैं लगाता हूँ ठीक है तीन और यह गई चौति ठीक है चार फांडेशन और इनके ऊपर हम बनाएंगे ग्रेनरी और विंड मिल लेकिन अभी प्लैंक्स मुझे चाहिए थे लेकिन प्लैंक्स तो सारे के सारे खतम हो चुके भाई तो छोड़ो यार अभी मैं नहीं जा रह इसकी लोग रेंज कावी दूर का को पूरा इसको फीडर से उनको तो यहां आराम से भर देगी तो अभी फटाफ़ यहां पे इसको रेडाइक करता हूं क्यों कि अब यहां पर मुझे बूटे करना पड़ेगा और एक ग्रेंडरी मुझे एक मिड अगर इसकी रेंज अगर अगर दूसरी सेड जाती है तो यहां पर मुझे और ग्रेंडरी दूसरी ग्रेंडरी बनाने की जरूरत नहीं पड़ेगी और अगर इसकी रेंज नहीं पहुची तो तो मुझे दूसरी ग्रेंडरी यहां पर दूसरी सेड में बनाने पड़ेगी लेकिन कोई बात नहीं पहले मैं इसको ready करता हूँ ठीक है पहले हम इसको ready करता हूँ उसके बाद इसकी range में दुबारा चेक करूँगा हम दूसरी side जाके देखेंगे कि इसकी range वहां तक जा रही है बसे इसकी range नहीं काफी जाता होती है तो मुझे देखना पड़ेगा शैसे इसकी range दूसरी side भी चले जाता हो तो यहां पर हमारे एक ही greenery में सारा का सारा काम हो चाएगा चलो यहां पर एक मिट यहां पर इसको ready करते है फटाफट से मैं इसको फिल भी कर देता हूँ चलो बहुत इसका बतलब मुझे दूसरी greenery बनाने की ज़रूरत नहीं है और बस यहां पर एक चीज हमें और बनानी है वो है अपना windmill तो इसको भी मैं रखता हूँ यहां पर इसकी range अगर देखी जाए तो इसको मैंने थोड़ा सा इधर बनाया है लेकिन कोई बात नहीं यहां पर इसकी range भी शाह से आजेगी ठीक अपर उसको लेकर आ चुका हूँ क्योंकि अभी जो अपना बाना उसको पेंट करना भी तो बाकी है ना भाई उसको भी पेंट भी तो करना पड़ेगा तो इसलिए सबसे पहले यहां पर जो अपना बाना उसको हम पाना उसको पेंट करेंगे अभी तो हम बाहर से पेंट कर और सारे जो waterbounds है इनमें मैंने पानी भी आपे भर दिया और अब भी मैं जाके एक बार आपको दिखातों कि भाई देखो यहां पर जो अपने बाउंस टॉल से वह पूरे के पूरे और जो इनके अपने गयराज में रखे तो तो थोड़ी से प्लैंक अपने गयराज में पड़े होने चाहिए अगर पड़े होंगे फिर तो काफी अच्छा है नहीं तो मुझे फिर सी और हाडवे स्टोर जाने का मन नी कर रहा लेकिन यहां पर मैं क्या करूब आप जो पिक्स और उनकी अगर वो यहांपे मिल जाती हैं अपने ट्रक के पीछे थे शाय से पढ़े हैं चौला है एक दो तीन यहांपे इसके स्टैक पढ़ें तो इस से अपना काम बहुत कर दें तो फट अफट पर यहांपे जो अपने वाटर बाउल है मैं जल्दी से यहांपे उसको रैडि कर दता करेंगा लेकैंद आपक इसकर आपना इक लास्ट काम बचा है वह यह है कि अपना जो बान उसे है उसको हमें पस लेकर आचुक करों बस यहां पे मुझे इसको ुठाThank बस लगाते रहना है तो सबसे पहले उपनी our foundations यहां पर इन में मुझे करना है white paint लग जब भाई क्या होगा इसको ठीक है इधर का तो हो चुक है complete और ऐसी करकर के पूरे जितने भी नीचे की foundations है उन सभी में जो white paint है वैसे मैं काफी सारा paint लेकर हैं ठीक है paint हमें दुबारा लेने की जाने की यहां पर जरूरत नहीं पड़ेगी मैं तीन तीन चार चार डब यहां पर पेंट के लेकर आ चुक हूं ठीक है तो इसका मतलब यहां पर इतने paint के डबों में जो अपना काम है वो हो जाना चाहिए वैसे भी यहां पर जादा तो नहीं यहां पर थोड़ा बहुत ही paint यहां पर इधर का तो पहली से मैं लगा रहा है चलो यह तो काफी बढ़िया दिखो इधर का तो पहली से अच्छा ठीक है इसको तो मैंने पहली यहां पर complete कर जाता है लेकिन अभी अ उनी को paint करना उसके बाद जो अपना पूरा का पूरा बाना उस है यहां पर paint हो जाएगा तो यहां पर इधर तो मैं पूरा का पूरा green कर दूंगा लेकिन जो इसके ऊपर की रूफ है मुझे वहां पर चड़के जो paint है वो करना पड़ेगा क्योंकि उसके ऊपर तो मैं नीचे वाली यह वाली रूफ है मैं फटर फड़ यहां पर इसको paint कर दता हूँ तो अभी नहीं है पर जो अपना truck है जो अपना car है जो अपना trailer है मैं इस सभी को ले के आ चुकों क्योंकि इनकी मदद से हम चड़ने वाले हैं अपनी रूफ के ऊपर ठेक है सबसे पहले मु यह भैट यह यहां पर दो उपर की रूफ रहाए गी बागी यहां पर सब कुछ हो इंगया था complete लेकिन कोई नहीं यह पर इसको भी ले के चलते है उपर और फटा फट यहां पर जो काम है आम इसको complete करते है चलो वाई आप तो नीचे ना भाई साहब नीचे निगर ना उपर और फिर इसके ट्रक के उपर फिर इसके उपर और इसके उपर ऐसे अराम से हम इसको पूरा का पूरा कर देंगे पेंट इधर और एक गया इधर चलोगा यह तो पूरा का पूरा अपना बाना उस है वो आकिरकार हमने यहां पेंट कर दिया है और यहां बस लास्ट में बस थें अपने Christmas trees, हाँ, इनको तो मैं भूली गयता, वैसे मैंने इनको ready तो कर दिया, जो प्लैंक सी मैंने उनको लगा दिया, लेकिन ये जो toy है, मुझे इसको इसमें install करना है, nice, nice भाई दोगो, आप यहाँ पर पूरा Christmas tree लग रहा है, light भी यहाँ पर जल चुकी है, ठीक है अपने पास ना और पड़े है, लेकिन पता नहीं क्यूं मैं उनको उठानी पा रहा, हाँ, सही मैं कहा रहा हूं, भाई मैं उनको यहाँ पर उठानी पा रहा, इसलिए यहाँ पर मुझे दो एक्स्ट्रा और जो यहाँ पर Christmas tree twice है, उनको खरिदना पड़ा, पता नहीं क्या उठाते हैं, और इसको लगाते हैं, इस वाले Christmas tree में, वैसे अगर जादा Christmas tree होते हैं, तो सही में और भी जादा देखने को मज़ा आता है, लेकिन ठीक है, इतना भी काफी जदा बढ़िया लग रहा है, तो ठीक है आज किस वाले episode को यह पर खतम करता है, अगर आपको यह व जद घसे ह सकती काफी में, वो आपको यद खतम करता है, लेकिन ठीक है तो सही काफी जदा लादो देक हैं, इसा भी जद दीक है, आपको यहाँ के नवदास का रादाना सब्सकित्टинг काफीन गर जचा़ हैं, तो सही जाफीने हम शBay